हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बनाने वाले हैं पुदीने की बहुत ही अच्छी recipe, जिसे आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी चाय पीने का मन हो, चाय के साथ कुछ चटपटा खाने का मन हो, तो आप इसे फटाफट बनाएँ और खा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं, महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ही आपको याद दिला दूँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो सबसे पहले हमें एक मिक्सी का जार लेना है और उसमें डालेंगे हम एक मुट्ठी, एक बंच पुदीना अच्छे से साफ़ किया हुआ। आप यहाँ पर फ्रेश पुदीना ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और पुदीने को अच्छे से क्लीन करके ही ले। तो मैंने यहाँ पर डंडियाँ नहीं लिए, सिर्फ पत्ते पत्ते होते हैं ना पुदीना को, वो लिए। साथ में हम थोड़े से बर्फ़ भी डालेंगे ताकि जो पुदीने का कलर ग्रीन ही रहे, थोड़ा सा काला ना हो। तो आप यहाँ पे फ्रेश पुदीना लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसे मैंने पीस लिया है। अब हमें इसे छान लेना है क्योंकि इसमें थोड़े से मोटे आ, कुछ भी हो पत्ते डंडिया, तो वो हमें छानना बहुत ज़रूरी है। तो आप इस तरीके से इसे छाने ज़रूर। और इसे पीसते टाइम एक बात का ध्यान रखिए, मिक्सी को बार बार ना चलाएं, नहीं तो जो पुदीने का टेस्ट है ना कड़वा हो जाएगा। अब इसमें थोड़ा सा मैंने ग्रीन फूड कलर थोड़ा सा ऐड किया है, जस्ट ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड कीजिए, नहीं तो इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। तो ये हमारा पुदीने वाला लिक्विड बन के हो गया तैयार। अब एक बर्तन लेंगे और उसमें डालेंगे तीन कप मैदा। आप चाहें तो इसे आटे से भी बना सकते हैं, मैंने यहाँ पर मैदा यूज़ किया है। अब इसमें हम डालेंगे नमक, स्वाद अनुसार आप ऐड कीजिए अपने, जितना आपको पसंद हो, कम या ज़्यादा कर सकते हैं नमक। मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच और आधी छोटी चम्मच लिया है। अब इसी के साथ इसमें हम अजवाइन डाल देंगे। और आप एक बात, जब आप पुदीना पीस रहे थे इसमें थोड़ा सा आप जो मिर्ची, हरी मिर्ची है वो ऐड कर सकते थे अगर आपको चटपटा पसंद हो तो। अब इसमें मोयन के लिए हम तेल घी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कड़छी भर के तेल लिया है, मैंने यहाँ पे तेल ही डाला, आप चाहे तो बटर या घी भी ऐड कर सकते हैं। और इसे डालने के बाद अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है, एकदम दरदरा सा रूखा रूखा सा हम एक पाउडर बना के तैयार कर लेना है। पानी अभी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से मिक्स किया। कुछ इस तरीके से हमारा जो मैदा हो होना चाहिए, इस तरीके से हाथ में बंद करें तो अच्छे से बन जाए। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। मैंने यहाँ पे दो चम्मच, दो कड़छी भर के गर्म पानी लिया है, जिससे क्या होगा, जो हमारा नाश्ता है ना एकदम खस्ता क्रिस्पी बनेगा। और यहाँ पे दो चम्मच, दो कड़छी भर के ही लिया है, तो आप एक बार में पानी ना डालें। अब इसमें हम डालेंगे पुदीना का जो हमने पानी बनाया था वो ऐड करेंगे, वो पूरा ही डालना है। और इतना मैं आपको, जैसे मैंने थ्री कप मैदा लिया है तो इतना में पुदीने का फ्लेवर बहुत अच्छी तरीके से आ जाएगा आपके नाश्ते में। आप चाहे तो पुदीने की क्वांटिटी बढ़ा के ले सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो यहाँ पर पुदीना थोड़ा ज़्यादा पीसिए, आप ज़्यादा उसे लिक्विड बनाइए और उसमें ऐड कीजिए। और इसमें फ्लेवर आप ऐड, मसाले ऐड कर सकते हैं, जीरा पाउडर, हरी मिर्ची, नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपना कुछ भी चेंज कर सकते हैं।
तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें आटा लगा के तैयार कर लेना है और हमें आटा थोड़ा सा टाइट ही लगाना है, जैसे हम पराठा पूरी के लिए बनाते हैं ना, उसे थोड़ा सा टाइट लगाना है। उससे क्या होगा, हमारा नाश्ता कुरकुरा बनेगा, ज़्यादा तेल नहीं सोखेगा। अगर आपने सॉफ्ट आटा लगाएँगे, जब इसे फ्राई करेंगे ना तो तेल ज़्यादा सोखेगा और जब इसे फ्राई करके निकालेंगे तो वो जल्दी सॉगी हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। अब आटे से हम बड़ी नींबू के साइज़ का बॉल लेंगे और इसे बेल लेंगे और हमें ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना और ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना। पूरी पराठा, पूरी और रोटी से हमें थोड़ा सा मोटा बेलना है। इस तरीके से हमें बेल लेना है अच्छी तरीके से। बेलने के बाद हमें इसे छेद कर लेना है इसे। आप चाहे तो चम्मच से छेद कर लीजिए, फोक वाला जो कांटा वाला चम्मच होती है ना उसे छेद कर लीजिए। और आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं कि मैंने कितना पतला बेला है। बस ऐसा ही हमें बेल के तैयार कर लेना है और इसमें छेद करना बहुत ज़रूरी है ताकि जब इसे हम फ्राई करें तो ये फूले नहीं। तो इस तरीके से फोक की सहायता से आप इसे छेद कर लें। अब इसमें मैंने छेद कर लिए हैं, आप चाहें तो यहाँ पर इसे पतले पतले नमकीन की तरह कट कर सकते हैं। मेरे, मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, मेरे पास ये कुकीज़ कटर है तो मैं इससे कट कर लूँगी। इससे क्या होगा ना, हमारा काम आसान हो जाएगा, फटाफट तैयार हो जाएगा और थोड़ा सा देखने में भी अच्छा लगेगा, बच्चों को देखते ही खाने का मन करेगा। क्योंकि इसमें हमने पुदीना डाला है तो बहुत सारे बच्चे होते हैं जिन्हें पुदीना पसंद ही नहीं होता है, वो पुदीना की जो स्मेल होती है उसे दूर भागने लगते हैं। तो इस तरीके से मैंने कुकीज़ कटर का यूज़ किया है, इस तरीके से शेप में कट किया है। अब जो इसके एक्स्ट्रा आटा है वो हम निकाल लेंगे और ये जो हमारे नमकीन बन के तैयार हो गया है उसे हम साइड कर लेते हैं। वापस हम इसे बेल लेंगे, जो हमारे बचे हुए इसमें आटा है ना उसे हम फिर से बना के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए तैयार हो गया है। अब इसे हम साइड करते हैं। तो आप दूसरा तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ, आपको क्या करना है, इस तरीके से बेल लेना है, सेम प्रोसेस हमें करना है। इसे भी हमें इस तरीके से छेद कर लेना है कांटा वाला चम्मच से और इस तरीके से हमें कट कर लेना है। बहुत ही सिंपल तरीका है, आप इस तरीके से कट करके भी बना सकते हैं और या फिर उस तरीके से अगर कुकीज़ कटर है तो भी उस तरीके से बना सकते हैं। तो जो भी मेथड आपको अच्छा लगे उस तरीके से बनाइए और इसे बस हमें एक बार में बेल के कट करके तैयार कर लेना है और एक बार में इसे आप फ्राई करके एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए मैंने इन सबको तैयार कर लिया है, अब गैस की तरफ चलते हैं हम। और यहाँ पर मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल हमें ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए। तेल को अच्छा गर्म होने के बाद फ्लेम को लो कर देंगे। और देखिए मैं इसमें थोड़ा सा डाल रही हूँ और ये डालने के बाद छोटे छोटे बबल्स आ रहे हैं, इसका मतलब हमारा तेल सही गर्म है, इससे ज़्यादा तेल गर्म नहीं चाहिए। अब इसमें जो हमने सारे नाश्ते बनाए हैं वो डाल देंगे और एक एक करके डालेंगे। फ्लेम को लो ही रखिए और एक बैच में जितना आएगा हम उतना ही डालेंगे, एक बार में ज़्यादा नहीं डालेंगे तो फिर अगर एक बार में ज़्यादा आप डाल देते हैं तो क्या होगा, वो अच्छे से फ्राई नहीं होगा और स्पेस भी नहीं मिलेगा, तो थोड़ा सा बीच में इसमें कच्चा रह जाएगा। तो एक बार में जितना फ्राई हो उतना ही डालें, ज़्यादा ना डालें। जब ये फ्राई होके थोड़ा सा ऊपर आ जाए तब इसे हम पलट लेंगे, दूसरी तरफ से अच्छे से फ्राई होने देंगे और इसको फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आपको सात से आठ मिनट में फ्राई होकर तैयार हो जाएगा। और इसे ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है क्योंकि हमने इसमें ग्रीन कलर दिया है, पुदीना का फ्लेवर दिया है। तो ये क्या होगा ना, अगर ज़्यादा फ्राई करेंगे तो पुदीना का फ्लेवर सारा ख़त्म हो जाएगा और कलर भी डार्क होने से इसका फ्लेवर भी चेंज हो जाएगा, टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि ज़्यादा इसे फ्राई ना करें, थोड़ा सा कम आंच पे इसे लाइट ग्रीन कलर आने तक फ्राई करें। तो इस सब बातों का ध्यान रखें। और पुदीने से नाश्ता अगर तेल वाली इस तरीके के फ्राई करके बनाते हैं तो आप थोड़ा कम ही फ्राई करें। तो देखिए ये फ्राई हो गया है, बस इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और जो बाकी बचा है उसी तरीके से मैं फ्राई कर लेती हूँ। और ये सारे नमकीन फ्राई होके हो गए तैयार। अब इसे ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद एयर टाइट डब्बे में भर के रखिए। जब भी आपको थोड़ी छोटी छोटी भूख लगे बच्चों को दीजिए, एंजॉय कीजिए। वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Bye bye.